स्टूडेंट्स, आज हम लोग ELECTRICAL MEASUREMENTS AND INSTRUMENTATION का एक टॉपिक पढ़ेंगे, स्ट्रेन गेज का GAUGE FACTOR का डेरिवेशन। जो हमारा स्ट्रेन गेज होता है उसका GAUGE FACTOR है जिसको हम सिंबल बोलते हैं जी एफ, उसका डेरिवेशन के बारे में हम अध्ययन करेंगे आज। सबसे पहले स्टूडेंट्स आप देखें कि किसी भी तार का जो रेजिस्टेंस होता है, जो प्रतिरोध होता है, वो हमारा फॉर्मूला होता है R is equal to rho L upon A, जहाँ पे आर तार का प्रतिरोध होता है ओम के अंदर, रो उस तार के मटेरियल की रेजिस्टिविटी होती है ओम मीटर के अंदर, एल उस तार की लंबाई होती है मीटर्स के अंदर, और ए उस तार का क्रॉस सेक्शन एरिया होता है मीटर स्क्वायर के अंदर। अगर हम बोलते हैं कि कोई तार हमारी गोलाकार तार है तो उसका ए का हमारा फॉर्मूला होगा A is equal to pi R square, जहाँ पे आर होगा तार का रेडियस मीटर में, या इसको हम बोलते हैं pi D square upon four, जहाँ पे डी होगा तार का डायमीटर मीटर में। तो ये हमारा एक किसी भी आ, सिंपल जो तार होती है उसका रेजिस्टेंस का हमारा फॉर्मूला होता है R is equal to rho L upon A. अब आप देखें जो GAUGE FACTOR का हमारा फॉर्मूला होता है जिसको हम दर्शाते हैं जी एफ से, GAUGE FACTOR हमारा होता है एक रेशियो होती है per unit change in resistance upon per unit change in length, that is is equal to delta R upon R upon delta L upon L, जहाँ पे students delta L upon L को हम लोग दर्शाते हैं एप्सिलॉन से और एप्सिलॉन को हम लोग बोलते हैं स्ट्रेन। तो अब आप देखें कि सपोज, जैसे हमने फॉर्मूला बोला R is equal to rho L upon A, मैं अगर बोलता हूँ कि मान लो एक मेरी तार कॉपर की बनी हुई है तो उस तार का हम लोग जनरली मानते हैं जो रेजिस्टिविटी होती है, जो उसका रो होता है वो होता है हमारा कॉन्स्टेंट्स। अब मैं आपको यहाँ पे एक एग्जांपल लेके समझाता हूँ। सपोज मेरे पास एक कोई तार है जिस तार की लंबाई मेरी एक मीटर है और उस तार का डायमीटर भी एक मीटर है और उस तार की जो रेजिस्टिविटी है, उस तार की जो रो है वो मेरा एक ओम मीटर है। तो अगर मैं इन सारी वैल्यूज़ को लेकर के उस तार का रेजिस्टेंस निकालता हूँ जिसको मैंने दर्शाया है यहाँ पे आर वन से, तो आर वन का मेरा फॉर्मूला होगा रो एल अपॉन ए। ऊपर की जो भी मैंने सारी वैल्यूज ली हैं, L is equal to one metre, D is equal to one metre और rho is equal to one ohm metre, इन सारी वैल्यूज को मैं इसके अंदर पुट करता हूँ तो मेरे पास रेजिस्टेंस की वैल्यू आती है R one is equal to four upon pi ohms. इसको मैंने समीकरण नंबर दो से दर्शाया है। इसी तरह से मैं एक दूसरी तार लेता हूँ जिसकी तार की लंबाई मेरी है L is equal to two metres, उस तार का डायमीटर मेरा है D is equal to zero point five metres और उस तार की रेजिस्टिविटी मेरी है rho is equal to one ohm metre.
तो स्टूडेंट्स आप देखें, जो मेरा मैंने तार पहले ली थी और जो तार मैंने अब ली है, दोनों की रो सेम है। इसका मतलब ये है कि दोनों जो तारें हैं वो सेम मटेरियल की बनी हुई हैं। तो दूसरी वैल्यूज जो ली है मैंने, L is equal to two metres, D is equal to zero point five metres और rho is equal to one ohm metres. इन सारी वैल्यूज को अगर मैं फॉर्मूले R is equal to rho L upon A में पुटअप करता हूँ, इनमें रखता हूँ, तो मेरे को रेजिस्टेंस की वैल्यू मिलती है R two is equal to thirty two upon pi ohm. इसको दर्शाया है मैंने समीकरण नंबर तीन से, इक्वेशन नंबर तीन से। तो स्टूडेंट्स ये हमने दो तारों का रेजिस्टेंस नापा जिनकी लंबाई डायमीटर अलग-अलग थे। अब अगर सपोज हम ये करते हैं कि जो हमारी तार पहली थी जिसकी लंबाई एक मीटर थी, डायमीटर वन मीटर था और रो वन ओम मीटर था, अगर सपोज मैं इस तार को खींच के इस तार पे कुछ मैं स्ट्रेन लगाता हूँ, इस तार पे कुछ मैं खिंचाव लगाता हूँ और इसमें खिंचाव मैं इस तरह से लगाता हूँ कि इस तार की लंबाई जो एक मीटर थी वो बढ़ के दो मीटर हो जाए, इस तार का डायमीटर जो एक मीटर था वो मेरा खींचने के बाद में तार क्योंकि पतली हो जाएगी तो डायमीटर मेरा 0.5 मीटर हो जाए। तो आप ये देखें, क्योंकि मैंने तार का मटेरियल चेंज नहीं किया है तो मेरी जो तार पे खिंचाव लगाने के बाद में कंडीशनें बनी है वो मेरी हुई है L is equal to two metre और D is equal to zero point five metres. तो ये अगर मैं इस कंडीशन पे इस तार का रेजिस्टेंस निकालता हूँ तो मेरी value R two is equal to thirty two point five ohm जो हमने समीकरण नंबर तीन में निकाली है उसके बराबर आनी चाहिए। परंतु आपको आश्चर्य होगा कि हमारी जो तार का खींचने के बाद में जो रेजिस्टेंस आता है उसकी value thirty two upon pi ohm से, मतलब समीकरण नंबर तीन या हम जिसको बोलते हैं are to से थोड़ी सी ज़्यादा आएगी। तो स्टूडेंट्स ये वैल्यू इसकी ज़्यादा क्यों आती है? क्योंकि तार को खींचने के बाद में, जबकि मैंने तार का मटेरियल चेंज नहीं किया है, परंतु क्योंकि मैंने तार पे एक खिंचाव एक स्ट्रेन लगाया है तो मेरा रो भी थोड़ा सा चेंज होगा, जिसको हम लोग अमूमन मानते हैं कांस्टेंट। तो ये हमारा इफेक्ट होता है स्ट्रेन का कि खींचने के बाद में तार की जो रेजिस्टेंस होता है वो थोड़ा सा ज़्यादा आता है, मतलब are to value से थोड़ा सा ज़्यादा आएगा। ये ज़्यादा इसलिए आता है कि रो जिसको हम मानते हैं कांस्टेंट वो भी थोड़ा सा बढ़ेगा, थोड़ा सा चेंज होगा। तो ये हम लोग आज पढ़ेंगे GAUGE FACTOR का डेरिवेशन, मतलब स्ट्रेन या खिंचाव जब हम तार पे लगाएँगे तो मेरा तार का GAUGE FACTOR या स्ट्रेन का गेज फैक्टर, स्ट्रेन गेज का मेरा GAUGE FACTOR क्या आएगा। सपोज हम लोग बोलते हैं कि स्ट्रेस को हमने दर्शाया है कैपिटल एस से, तो जो हमारा समीकरण नंबर एक, समीकरण नंबर एक मतलब आप पेपर के बिल्कुल टॉप पे देखें, R is equal to rho L upon A जो है, इसको अगर मैं स्ट्रेस एस के सापेक्ष पार्शियल डिफरेंशियल करता हूँ तो मेरे को जो समीकरण नंबर एक है वो मेरा कन्वर्ट हो जाएगा delta R upon delta S is equal to rho upon A delta L upon delta S plus L upon A delta rho upon delta S minus rho L upon A square delta A upon delta S. ये हमने समीकरण एक को स्ट्रेस एस के सापेक्ष में पार्शियल डिफरेंशियल किया। तो अब आप देखें कि जो मेरा एरिया होता है, तार का जो क्रॉस सेक्शन एरिया होता है उसकी वैल्यू होती है A is equal to pi D square upon four. इस वाली इक्वेशन को भी, मतलब A is equal to pi D square upon four को भी हम स्ट्रेस एस के सापेक्ष में पार्शियल डिफरेंशियल करते हैं तो हमें मिलेगा delta A upon delta S is equal to pi upon four two D delta D upon delta S. या अगर मैं इस दोनों तरफ को मैं A is equal to pi D square upon four से डिवाइड कर दूं तो मेरे को इक्वेशन मिलती है one upon A delta A upon delta S is equal to two upon D delta D upon delta S. तो अब आप देखें कि जो मैंने R is equal to rho L upon A को एस के सापेक्ष में मैंने डिफरेंशियल, पार्शियल डिफरेंशियल किया था, वो मेरी इक्वेशन जो आई थी delta R upon delta S is equal to rho upon A delta L upon delta S plus L upon A delta rho upon delta S minus rho L upon A square delta A upon delta S. इस पूरी पूरी इक्वेशन को दोनों तरफ हम R is equal to rho L upon A से डिवाइड कर देंगे, भाग दे देंगे। तो भाग देने के बाद में मेरा समीकरण कन्वर्ट हो जाएगा one upon R delta R upon delta S is equal to one upon L delta L upon delta S plus one upon rho delta rho upon delta S minus one upon A delta A upon delta S हो जाएगा। अब ये हमारा जो समीकरण आया इसमें हम one upon A delta A upon delta S is equal to two upon D delta two D upon D S का मान इसमें रख देंगे तो हमारा ये समीकरण कन्वर्ट हो जाएगा one upon R delta R upon delta S is equal to one upon L delta L upon delta S plus one upon rho delta rho upon delta S minus two upon D delta D upon delta S. इस समीकरण को हमने बोला समीकरण नंबर चार। अब आप ये देखें कि जब मैं तार पे खिंचाव करता हूँ तो मेरी रेजिस्टेंस की वैल्यू काफ़ी कम चेंज होती है। तो अगर हम मानते हैं कि रेजिस्टेंस के मान में बहुत कम चेंज होता है तो हमारा जो समीकरण नंबर चार होगा वो कन्वर्ट हो जाएगा delta R upon R is equal to delta L upon L plus delta rho upon rho minus two delta D upon D. इसको हम लोगों ने बोला समीकरण नंबर पाँच। अब ये जो समीकरण नंबर पाँच है इसकी जो दोनों साइड्स हैं, मतलब जो एल और आर एच एस है, लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड जो है उनको दोनों को आप डेल्टा एल अपॉन एल से डिवाइड कर दो, डेल्टा एल अपॉन एल से भाग दे दो, तो मेरा ये समीकरण कन्वर्ट हो जाएगा delta R upon R upon delta L upon L is equal to delta L upon L upon delta L upon L plus delta rho upon rho upon delta L upon L minus two delta D upon D upon delta L upon L. ये हमारा इसमें हो जाएगा समीकरण नंबर छः। अब स्टूडेंट्स एक हम लोग चीज़ जानते हैं पॉइजन्स रेशो, जिसको हम लोग दिखाते हैं छोटे वी से। पॉइजन्स रेशो हमारी होती है longitudinal strain upon lateral strain का रेशो, और इसका साइन होता है नेगेटिव, क्योंकि अगर आप देखें कि कोई मेरी तार है, अगर मैं उस तार को खींचता हूँ पकड़ के तो क्या होगा, उसकी लंबाई तो इंक्रीज होती है पर साथ में उसका डायमीटर कम हो जाता है, मतलब तार लंबी तो हो जाएगी परंतु तार पतली हो जाएगी। इसका मतलब यह है कि एक पैरामीटर बढ़ता है और एक पैरामीटर कम होता है। इसी तरह से अगर मैं किसी तार को दबाता हूँ पकड़ के तो उसकी लंबाई कम हो जाएगी परंतु उसका डायमीटर बढ़ जाएगा, तो वापस एक पैरामीटर कम होगा और एक पैरामीटर बढ़ेगा। तो हमारी जो पॉइजन्स रेशो होती है, जिसको हम स्मॉल we से दिखाते हैं, वो हमारी होती है minus longitudinal strain upon lateral strain, और ये हमारी वैल्यू होती है minus delta D upon D upon delta L upon L. ये हमने जो पॉइजन्स रेशो की वैल्यू निकाली है, इसको हम लोग समीकरण नंबर छः के अंदर पुट कर देते हैं। तो जो हमारा समीकरण नंबर छः होता है वो हमारा कन्वर्ट हो जाएगा delta R upon R upon delta L upon L is equal to one plus delta rho upon rho upon epsilon, क्योंकि एप्सिलॉन की हमारी वैल्यू होती है डेल्टा एल अपॉन एल और प्लस टू we. अब आप देखें स्टूडेंट्स, ये हमने जो लास्ट वाली इक्वेशन निकाली है, इसके अंदर जो delta R upon R upon delta L upon L जो लेफ्ट हैंड साइड में है वो हमारा कहलाता है GAUGE FACTOR. तो GAUGE FACTOR G F is equal to one plus two V plus delta rho upon rho upon epsilon. तो स्टूडेंट्स, जैसा कि हमने आपको बताया कि जो अगर हम अ, समीकरण नंबर टू और समीकरण नंबर तीन को देखें तो सपोज अगर समीकरण नंबर तीन में मैं बोलता हूँ कि सपोज तार का रेजिस्टेंस आता है टू ओम्स, और इसी तरह से अगर मैं तार को खींचने के बाद में उसका रेजिस्टेंस नापता हूँ तो सपोज मेरा वो आता है टू पॉइंट जीरो वन ओम। तो ये जो point one, point zero one ohm जो तार का रेजिस्टेंस ज़्यादा है वो ज़्यादा क्यों आया है, क्योंकि हमारा रो भी इसमें चेंज हो चुका है। तो जैसा कि आपको GAUGE FACTOR के फॉर्मूले में दिखाया हुआ है, G F is equal to one plus two V plus delta rho upon rho upon epsilon. ये जो लास्ट वाली टर्म है delta rho upon rho upon epsilon, इसके कारण तार को खींचने के बाद में हमारा रेजिस्टेंस थोड़ा सा ज़्यादा आता है, भले ही तार का मटेरियल मैं बिल्कुल सेम रखूं। तो स्टूडेंट्स, ये स्ट्रेन गेज का GAUGE FACTOR का डेरिवेशन है, जिसके बारे में हमने आज पढ़ा।
धन्यवाद। मैं MUKESH SAHI, lecturer ELECTRICAL, Government Polytechnic College Rajsamand. Thank you.